आप देख रहे हैं KSN24 NEWS, पल पल की खबर।
यदि आप हमारे इस वीडियो को YouTube पर देख रहे हैं तो KSN24 NEWS को Subscribe करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें।
एसईसीएल दीपका क्षेत्र के अंतर्गत मलगांव में स्थित शिव मंदिर को हटा दिया गया है। यह काम आनन फानन में किया गया। विरोध करने वाले कुछ लोगों को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया था। कुछ घंटे बाद उन्हें यहां से मुक्त किया गया। दूसरी ओर एसईसीएल के मुख्य महाप्रबंधक का दावा है कि कार्रवाई आपसी समन्वय के आधार पर की गई है। कोल इंडिया की लाभकारी कंपनियों में शामिल एसईसीएल के द्वारा कोरबा जिले के चार क्षेत्रों में कोयला का उत्पादन किया जा रहा है। समय के साथ साथ खनन क्षेत्र कम हो रहा है और इनका दायरा बढ़ाने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। सभी तरफ से इस कड़ी में कवायद की जा रही है। दीपका क्षेत्र में भी खनन संबंधी क्षेत्र को आगे बढ़ाने के लिए काफी समय से कोशिश की जा रही थी। इसके अंतर्गत जरूरी प्रक्रियाओं को किया गया। संबंधित क्षेत्र में मालगांव के पास एक प्राचीन शिव मंदिर को यहां से विस्थापित करने को लेकर कई मौकों पर ग्रामीणों के साथ प्रबंधन और प्रशासन की तूतू मैमे हो चुकी थी। हालात इतने बिगड़ गए कि लोगों ने यहां पर प्रदर्शन किया और आत्मदाह करने की चेतावनी दे डाली। इस मामले में कुछ समय तक गतिरोध की स्थिति बनी रही और मौका पाकर गांव में इस मंदिर के निशान समाप्त कर दिए गए। खबर के अनुसार प्रबंधन और प्रशासन की देखरेख में इस काम को किया गया, जबकि कुछ समय पहले इसी मसले को लेकर विरोध जताने वाले श्यामू जायसवाल और उनकी पत्नी को पुलिस ने अपने कब्जे में ले लिया था। श्यामू ने कार्रवाई को लेकर कई प्रकार के आरोप लगाए और अपने इरादे भी स्पष्ट कर दिए हैं। दूसरी ओर एसईसीएल दीपका क्षेत्र के मुख्य महाप्रबंधक रंजन शाह ने बताया कि खदान का विस्तार किया जाना है, इसके लिए जरूरी प्रक्रिया की गई। वर्तमान में जो काम किया गया है उसमें ग्रामीणों के साथ समन्वय बनाया गया, कहीं किसी तरह का विरोध नहीं हुआ है। आने वाले समय में एसईसीएल इस इलाके से दस हजार लाख टन कोयला का खनन करेगा। कोल इंडिया के द्वारा देश के छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा सहित कई राज्यों में कोयला का खनन किया जाता है। कोयला के जरिए देश की औद्योगिक आवश्यकताओं को पूरा करने का काम हो रहा है। इसी नाम से लगातार अनेक रिहायशी और किसी क्षेत्रों को विस्थापित किया जाता रहा है। ऐसे मामलों में समस्याएं बनी हुई है कि आखिर वह भी विस्थापितों को रोजगार दिए जाने के संबंधित मसले कब तक हल होंगे। KSN24 NEWS के लिए दीपका कोरबा से हेमंत गौतम की रिपोर्ट।